स्वागत है आपका हमारे चैनल YOGA education India में। विद्यार्थियों, जैसा कि आप योग सूत्र क्रमशः समझ रहे हैं, उसमें विभूति पाद समझ रहे हैं। विभूति पाद में तीन पॉइंट दस से लेकर तीन पॉइंट बारह तक के सूत्रों को इस वीडियो में आप जान सकेंगे। तो बगैर स्किप किए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। पिछले वीडियो में आपने तीन पॉइंट नौ तक समझा था, यानी व्युत्थान निरोध संस्कार आविर्भाव प्रादुर्भाव निरोध क्षण चित्त अन्वयो निरोध परिणामः तक समझा था। अब उसके आगे आप समझेंगे प्रशांत चित्त निरोध चित्त का फल जानेंगे इस सूत्र के माध्यम से, यानी तीन पॉइंट दस। चलिए सबसे पहले सूत्र को देखते हैं। तस्य प्रशांत वाहिता संस्कारात, इन शब्दों का पहले अर्थ समझें आप। तस्य यानी इसका, यानी निरोध का फल, निरोध चित्त का फल ही समझेंगे ना, निरोध का फल। प्रशांत शांतिपूर्ण अवस्था, वाहिता प्रवाह, संस्कारात संस्कार से संबंधित विचार, बंधित विचार। अब एक लाइन में अर्थ पहले समझ लें। संस्कार बल से उस यानी चित्त की प्रशांत वाहिता स्थित होती है। ध्यान समझना, संस्कार बल से उसकी प्रशांत वाहिता स्थित होती है, अर्थात प्रकट होने वाली अवस्था तथा निरोध की अवस्था के बीच चेतना में बिना प्रयास, कैसे? बिना प्रयास तथा निर्विघ्न क्षण आता है, निर्विघ्न क्षण आता है, जो निरोध की अवस्था को टालकर शांत की अवस्था प्रदान करता है। ध्यान से समझना इस सूत्र को। प्रकट होने वाली अवस्था तथा निरोध की अवस्था के बीच चेतना में बिना प्रयास तथा निर्विघ्न क्षण आता है, जो निरोध की अवस्था को टालकर शांत की अवस्था प्रदान करता है। महर्षि इसी अवस्था को नदी का शांत प्रवाह यानी प्रशांत वाहिनी कहते हैं, जो अव्यक्त विचारों को शुद्ध करने का कार्य करती है। यानी यह समाधि की अवस्था के पूर्व की अवस्था है, एक क्षण के लिए हो, ये ध्यान रखना। देखो थोड़ा इसमें और समझ लें। जो पिछला सूत्र है, जब व्युत्थान के संस्कार रूप मल सर्वथा दब जाते हैं और निरोध यानी परवैराग्य के संस्कार प्रवर्धित होकर बलवान हो जाते हैं, तब उस समय चित्त में निरोध संस्कारों की बहुलता से केवल निर्मल निरोध संस्कार तथा धारा प्रवाहित होती रहती है, अर्थात केवल निरोध संस्कारों का प्रवाह ही गतिशील बना रहता है। यही चित्त का प्रशांत होना एवं एक रस प्रवाहित होना हुआ। ठीक, तो आपने बहुत अच्छे समझ लिया। अब अगले सूत्र में समझते हैं थ्री पॉइंट अलेवन। इसमें आपको समझना है चित्त परिणाम यानी चेतना को परिवर्तित करने वाला तंत्र। सबसे पहले सूत्र को देखते हैं। सर्वथा एकाग्रतयो क्षय उदयो चित्तस्य समाधि परिणामः। तो सर्वथा सारे बिंदुओं पर एकाग्र सारे बिंदुओं पर एकाग्रता, एकाग्रता एक बिंदु पर एकाग्रता, क्षय नष्ट होना, उदय उभरना, और चित्तस्य यानी चित्त का समाधि यानी समाधि आप कई बार पढ़ चुके हैं, और परिणामः यानी परिवर्तन। तो एक लाइन में इसको समझें तो उसके बाद आसान लैंग्वेज में आपको समझाती हूँ। सभी तरह के विषयों का चिंतन करने की वृत्ति का शमन हो जाता है, यानी सभी तरह के विषयों के चिंतन करने की वृत्ति का शमन हो जाना तथा किसी एक ही ध्येय यानी लक्ष्य विषय का चिंतन करने वाली एकाग्रता की स्थिति का उदय हो जाना, यह चित्त का समाधि परिणाम है। अर्थात चेतना में जब सारे बिखरे विचार तरंगों की समाप्ति होती है तो किसी एक बिंदु पर ही चित्त एकाग्र होता है। अनेक बिंदुओं पर से एक बिंदु पर ध्यान एकाग्र करने का यह परिवर्तन ही समाधि मार्ग है। विद्यार्थियों, समाधि की अवस्था में निष्क्रियता की एक प्राकृतिक दशा उत्पन्न होती है जो व्यक्ति को चेतना के साथ एक बिंदु की एकाग्रता वाली अवस्था में ले जाती है। अर्थात जब योगी साधक का निरोध समाधि के पूर्व संप्रज्ञात समाधि की सिद्ध अवस्था होती है, तब उस समय चित्त की विक्षिप्त अवस्था का शमन होकर एकाग्रता की स्थिति का प्राकट्य हो जाता है। तो आपने बहुत अच्छे समझ लिया होगा। अब अगले सूत्र की तरफ बढ़ते हैं, थ्री पॉइंट ट्वेल्व। इसमें आपको एकाग्रचित यानी एक बिंदु पर ध्यान समझना है। ततः पुनः शांत उदितो तुल्य प्रत्ययो चित्तस्य एकाग्रता परिणामः। अब इन शब्दों के अर्थ को जानते हैं। तब पुनः फिर से, शांत यानी स्थिर अवस्था, उदित उदय की अवस्था, तुल्य के समान यानी तुलना का, प्रत्यय बोध ज्ञान, एकाग्रता एक विषय पर, और चित्तस्य यानी चित्त का एकाग्रता एक विषय पर ध्यान, और परिणाम परिवर्तन। तो उसके पश्चात यानी जो आपने थ्री पॉइंट इलेवन में समझा, उसके पश्चात फिर जब शांत होने वाली एवं उदित होने वाली दोनों ही वृत्तियां एक जैसी हो जाती हैं, तब वह चित्त का एकाग्रता परिणाम है। यानी विद्यार्थियों, यह सूत्र परिवर्तन की उस सक्रिय और निष्क्रिय दशा के बीच के अंतर की व्याख्या करता है।
अंतर सक्रिय और निष्क्रिय के बीच के, जो समाधि परिणाम और एकाग्रता के परिणाम के बीच रूप लेती है। यह शांत चेतना की स्थिर अवस्था को एकाग्र चेतना की सक्रिय अवस्था में ले जा ले जाने पर बल देता है। ध्यान देना इस पॉइंट को, यह शांत चेतना की स्थिर अवस्था को एकाग्र चेतना की सक्रिय अवस्था में ले जाने पर बल देता है। यह निष्क्रिय अवस्था से सक्रिय अवस्था की ओर होने वाला परिवर्तन है। विद्यार्थियों, सक्रिय एकाग्रचित अवस्था में ध्यान को उसी वर्तमान क्षण पर स्थिर रखना होता है और चेतना को विचलित या स्थिर अतीत या भविष्य के बीच आने जाने से रोकना पड़ता है। यही चेतना की चौथी अवस्था है। कौन? चौथी अवस्था है। चेतना के अन्य तीन अवस्थाओं का वर्णन आगे आप कैवल्यपाद में जानना। तो आशा करती हूँ आपने बहुत अच्छे से समझा होगा। इसमें आपने कितने सूत्रों को समझा? ततः पुनः शांति उदितो तुल्य प्रत्ययो चित्तस्य एकाग्रता परिणामः सर्वथा एकाग्रतो क्षयो उदयो क्षय उदयो चित्तस्य समाधि परिणामः तस्य प्रशांत वाहिता संस्कारात्। तो जहाँ कहीं ना समझ में आएगा कमेंट बॉक्स में शेयर करना, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। अगर नए चैनल तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। स्वयं देखना, दूसरे बच्चों को जरूर शेयर करना। धन्यवाद विद्यार्थियों।